चुनाओ दर चुनाओ, हिंदुस्तान में घमासान के बीच एक शक्सियत और उनकी पॉलिटिक्स के खूप चर्चा होती है कौन है वो व्यक्ति समझना मुश्किल नहीं है जिहां, असदुदीन वैसी, बिहार की धमक के बाद पश्चिम बंगाल में चुनाओी एंट्री पर जितनी चर्चाएं हो रही है या फिर लगातार होती रही है उसमें चौतिद और के मद्दान के बाद परिस्थितियां क्या है और क्या उनकी नजर में है, बंगाल में क्या हासिल करना चाहते है आज, इलेक्शन एक्स्प्रेस पर आज तक के खास महमान असुदीन वैसी जी, AIMIM चीफ हमारे साथे वैसी साहब 294 में से साथ सीटों पर लड़कर, आपकी निगाहें कहां है और निशाना कहां है उन्हें, छे सीट पर लड़ रहा हूँ, तो ऐसा नहीं कहीं पर निगाहें, कहीं पर निशाना हमारे साज सीट पर ही है और शुरुआत है और हम को यखीन है कि बंगाल में हमारे लिए हमारी पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा स्पेस है यहाँ पर बहुत बड़ा वैक्यूम पैदा होने वाला है और इसलिए हमको लगता है कि हम लोग अभी से तैयारी कर रहे हैं और जहां जहां हम जा रहे हैं अपनी पार्टी को strengthen कर रहे हैं तो निशाने पे मोडी भी है और ममता बनर जी भी है सबसे लड़िएगा हाँ बिल्कुल क्यों नहीं लड़ेंगे क्यों लड़ना ही आता है हमको समझोता करना आता ही नहीं है तो लड़ेंगे तो सेकुलर पार्टियां तो मिलती तो अच्छा होता ना अब तो वही फिर सवाल पूछा जाएगा सर आपने मुसलिम वोट को बाटने के लिए यहां पर आपाए हैं दिखें आप सेकुलर पार्टी जो है मुझे अ जनीती उसमें यही सब पार्टी से दिखाने कोईश्च कर रहे हैं कि सबसे बड़ा हिंदू कौन है तो यही असल जगड़ा है और जब यह माहौल बन चुका है तो फिर कौन जारी हाल असदुदी नोवेसी की पार्टी को छोड़िए अब तो पॉलिट एलेक्शन में आप कर दो करें पिंदू पर मुसलीम वर्ड नहीं सुनते आप मैनोरिटी वर्ड नहीं सुनते तो मैं कहां मैं तो बहुत दूर हूं को ऍth शांडलिया है आप अलाइंस की बात कर रहें मैं तो वर्ना सिस्टम में आता नहीं हो ना ये बायू फिसद दलित आते हैं बंगाल के कहां अलाइंस करेंगे इसलिए अगर आप ये कह रहें के भाई मैं हिंदू ब्रामन हूँ और मैं उपर हूँ और तुम लोग तो आते भी तो मतलब क्या है कि आप घुलाँमी करते रहो तो यही तो खते ही तो है ना, कि आप देखिये कि यह सिस्टन्टली हो रहा है तमिलनाडू में ने कि वनीनगा कई लिए हुं को काशी मतुरा जो दीगर मंदिर प्रियातरा पर जाएंगे उनको 25,000 से एक लाग देंगे हम 1000 कौड उपिये ड्रेवीडियन जो मंदिर है उसको रिवाइफ करने के लिए देंगे मेरे को आज भी समझ में नहीं है कि वो सरजमीन जो अन्ना दुराई और पेरियार की सरजिन मानी जाती है वहां पर यह हो रहा ह बंगाल में यह चंडी पाथ पड़ती है उनको इलेक्शन कमिशन का नोटिस किसलिए मिला ममतादी को उन्हों ने इस बोला कि मुस्लिमों एक हो जाओ एक साथ आके तो उनके लिए तो वो देखे अब 24 गंटे के लिए वो प्रचार नहीं कर पाएंगे ने ठीक है उनका उन को तरह शांडलिया है वो भी एक हो जाएं उनको बोलना चाहिए था ना वह आप वो नहीं बोलते आप बोलकर क्या डर दिखा रहें इन प्यार नर्सी का यही तो इनकी परिशानी और ममताब इनर जी ने अपने जो रिपोर्ट कार्ट में कहीं पर भी यह नहीं बताया कि ब हम क्या कोई नोटंकी कंपनी के मुलाजिम है कि आप अक्टर को देखकर थालिया मारते रहेंगे क्या है यही आल आप करके रखिये हमारा तो इसलिए हमारा इन पर स्ट्रॉंग अब्जेक्शन है तो एलेक्शन फिर से यह हो रहाएगा उमताब इनर जी यह बता रही है कि म पार्टी सिर्फ मेजोरिटी कम्यूनिटी कोट्स के लिए लड़ती रहेगी वैसी जी भी तो इसी लोग तंतर का हिस्सा है ना आप लड़ रहे हैं ना आप कौन सी सीटों पर लड़ रहे हैं जहां पर आसन सोल बताईए आपका इशारा किस्ता समझ गया में आप यह बतान सोल में लड़ रहे हैं उत्तर दिनाशपूर में लड़ रहे हैं यह खिनन लड़ रहे हैं तो इसमें गलती क्या है गलती क्या लड़ेंगा ना तो अपको कलमा नहीं पढ़ना पड़ता है आप तो बस जोश में जब-जब मोडी जी को बोलते हैं कि यह मोडी देखो मुस्ल नालिखने है थे ये जो छुपाओ वा है खुल कर आ जाए हमारे बोलने के बादी ये छुपाओ है भाई यह जूप FLाहर है और मेट फोटा को खिचवाए कौन रोक रहे Wow ने क्या है बांगिलादेशी हो क्या क्या आपने ट्विस्ट दिया तो इसमें हमारे बोलने के बाइज जुल्पेखार निकला ना तो बी-जेपी को दौड़ना पड़ा अमिश्या ने कह दिया कि आप भी एक हिंदू से फोटो खिचवा ही है खिचवा रहें के नहीं से हमने तो ऐसे दस फोटो डाल दिये सोशल मीडिया पे हजारों लाखों बार वो देखा गया यही तो हम कह रहे हैं कि आप फोटो खिचवाने पर क्यों मजबूर हो रहे हैं मोडी जी अगर इतना सेकुलर हैं तो फोटो खिचवाने पर क्यों मजबूर हो रहे हैं आप और कि फोटो खिचवाने से ही आप मुसल्मानों के लिए या उस माइन बड़े सबसे बड़ी माइनोटी के लिए कुछ कर रहे हैं क्या आप बता दीजिए ना कुछ नहीं कर रहे हैं फोटो खिचबा दिये अब हम फोटो देखके खुश हो जाएं बताइए आप यही तो प्रावलम है जुलसिकार अली ने सर आपको ललकार दिया वो कह रहे ऑब ड़े को मोडीजी गुजराच से टिकेट डे दे इसको MP बनाए लोग सवासे देखें चलिए उसकी महबत इनकी महबत बेखें यह एक तरफा महबत हो रही है मोडी जी किसे एक तरफ मोडी जी से एक तरफा महब्बत के हामी है जुल्पेखार को लड़के का नाम और जुल्पेखार वाखिम है तो इसको टिकिट दे दीजिए गुजरास से या बंगाल से देकर जिता यह नाम इंपी बना दीजिए आपके पास एक लोग सवाम इंपी नहीं है आप कौन सी महब्बत की बात कर रहे हैं आप जो पॉलिटिक्स करना चाहते हैं सर आप चाहरे हैं मुस्लिम दलित कंबाइन को आप टागेट करते हैं यहाँ पर तो CSDA से लेकर प्रशांत किशोर ने मान लिया कि जो दलिक समुदाय है वो मोदी के साथ है अब देखिए परशांत किशोर साब यह दो बहुत कुछ मान लिया ना दिल की बात जुबान पे आई गई क्लब हाउस में बुरा मत मानिये मर आपकी फेटरनेटी में दो खिसम के जरनलिस्ट हो गए एक जो शाखा के जरनलिस्ट हैं इन दोनों में एक ही उनानिमिटी है कि यह कभी भी इस बात को पसंद नहीं करते कि मुस्लिम एमपावर्मेंट किसी खिसम का हो यह जो क्लब हाउस जरनलिस्ट है यह भी अंदर से शाखा के हैं संगी है मगर उनको नरेंदर मोडी परसनली पसंद नहीं है अपीजमेंट अगर हुआ तो बताईए कहां अपीजमेंट हुआ है हम आज भी कह रहें कि अगर बंगाल में मुसल्मानों का अपीजमेंट हुआ है तो आखिर क्या वज़े है कि 16% मुसलिम बच्चे 9 और 14 साल के दर्मियान में स्कूल को जाते ही नहीं है आखिर अपीजमे हुआ है तो फिर 38% जेल में क्यों है 6% नोकरियां क्यों है अगर अपीजमेंट हुआ है तो फिर ड्रेनिज लाइन पानी की लाइन क्यों नहीं है अगर अपीजमेंट हुआ है तो आज भी मालदा मुश्राबाद में आरसिनिक पानी पिया जाता है इतना जादा कि जो डेब आज भी अगर आप दस में से आट लोगों को पूछेगा वो ऐसी बात कहेंगे कि हमें उसे जिताना है जो मोदी को हराएगा क्या ये सच नहीं है? क्या बास सिद्धी की से लेकर सब यहीं नहीं कह रहे हैं? मेरी पहली स्पीच है पार्लिमेंट की मैंने कहा कि मैं मुबारक बात देता हूँ नरेंदर मोडी को पूरे बीजेपी के एंपी परेशान होगे क्या कह रहा है? मैं आपने इस मित को बरबात कर दिया कि मुस्लिम वोट बैंक था मुस्लिम और कभी था ही नहीं यहाँ पर हर द के डेटे में उसमें बताया गया कि 2014 में और 2019 में एक ही कम्यूनिटी है जो जिसका ओट बीजेपी के मिला बढ़ा नहीं च्छे या आठ परसंट मिला बीजेपी को मगर दूसरे कम्यूनिटी का सब बढ़ गया मोडी को हमीं तो एक खड़े वे ना एक पहाड की तरह बागी कि सब तो फिसल गए मोडी की तरफ एक ही कम्यूनिटी आप डेटा की बात कर रहे हैं 31 परसंट ओर्था मोडी का हिंदू ओर चौदा में अब 37 परसंट हो गया उनको लगता है ना पीजमेंट पॉलिटिक से इसे ही निकलेंगे अप हम यही कहते हैं कि ना सबका साथ सबका पाफ कि आप बात कर रहे हैं तो एक ही बात कर रहा हूं आपके पास मुसलमान MP क्यों ने जीता लोग समा में आप मुसलमानों को डिमान डिमिंट स्कॉलेशिप क्यों नहीं देते आप मैं दूसरे इशूस की बात ही नहीं कर रहा हूं जिसको आप बोलेंगे यह तो emotional है यह क्यों हुआ कॉंग्रेस भी आपको अच्छूत समझती है आप कॉंग्रेस को देखिए और तमाम ऐसे राज्यों में देखिए यहां पर देखिए उस वुस अलाइंस में आपके लिए जगा नहीं बनी अब बास सिद्धिकी के लिए बन गई जिनके आप अगर वीडियो देख बिहार में हम लड़े जीते अब यह बात बता यह गोधरा में क्या हुआ हमने लड़ा और बीजेपी का मेर बने नहीं दिया महाँ पर मोडा सा में हमाँ अप मेना पोजिशन हम है मुंस्पल कॉर्परेशन में यही तुम बता रहे हैं कि और मैं बता रहा हूं आपको कि यह जो नौजवानों में जो एक चर्णिंग है वो अब इस तरह की सेकुलर यह सो कॉल सेकुलर प्लिटिस को मानने आले नहीं है लेकिन कहा यह जाता है कि गोधरा में तो आपकी वज़े से मेर नहीं बन पाया बीजेपी का लेकिन बिहार में इंडिये की सरकार बन गई आपकी थी कि 20 सीठ हम रड़े 5 हम जीते 9 गड़ बंदन जीता 6 एंडिये जीता अब मैं तो कहीं मरतबा आरजडी के नेताओं से बात किया 6 मेने पहले हो बोले हसके मुस्कुरा दिये किसी नहीं आराज हो गए अब नहीं करते नहीं करें हम क्या करें किसे जोर दबरस्ति कर सकते क् पुलिटिकल करियर को समराइज करके एक सवाल जो मुझे समझ में आता है मैं सवाल को बाशन बोलेंगे आप नहीं मैं यह बोलूंगी कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और आप कहरें कि हिंदू मिजॉरिटेरियन पॉलिटिक्स अब इस देश में बीजेपी के साथ तीन लाइन तीन लाइन में आप समझाईए कांटर कीजे आपके लग होता है वो हमेशा रहेगा नापके साथ और वो आपकी छवी को बनाता है उसको कैसे कांटर कीजेगे तीन लाइन देखे भारत के सम्विधान को मजबूत करना है जमूरियत में लोगों को और भरोसा दिलाना है तो असदी नोवेसी ऐसा ही रहेगा ऐसा ही रहेगा बिलकुल ऐसा रहेगा मैं बदलने वाला नहीं हूँ चाहे आंदी आए तूफान आए धूप आए च्छाओं आए जब तक मैं जिन्दा रहूँगा ऐसा ही रहूँगा यह मेरी औरिजनलिटी है मैं बदलूँगा नहीं क्योंके मुझे यकीन है कि इसी तरह रहने से ही मैं यहां तक आया हूँ और आगे भी जाओंगा इंशाओं तो लोगों को देगा भाई को सब काले में सुफायत में तो एक ही नजर आ रहा है वो वक्त आएगा अब तो सब काला होना चाहरे हैं अपना अपने सफेद कर लिया अज़ें अपने एक मेटाफॉर की तरह समझा है मेटाफॉर की तरह बकिन आप इमेज़के मैं कोई फिल्म स्टार नहीं हूँ कि मुझे अपना इमेज चेंज करना है मुझे कोई फिकर नहीं मेरा जो इमेज है यह बदलेगी नहीं यह उरीजनल है देखिए ना ना तो मैं यह बदलूंगा नो बदलना चाहिए अगर आपको करेज ऑफ कन्विक्शन है तो उस पर बर्खरार रही है ना वरना तो कल बोले कि मुझे देखिए मुझे किसी भी हिंदू भाई से तकलीफ थी ना है ना कभी रहेगी मेरा मुकाबला उन लोगों से है जो अपने आपको जन्योधारू कहते हैं जो अपने आपको कहते हैं कि हम बड़े हैं आप छोटे हैं जो हिंदुत्वा की आइडियोलजी को इस किया है मगर आप देखेंगे कि ये मैजिक शो है हम जब स्कूल में थे तो मैजिक शो होता था एक मैजिशन आकर अपनी टोपी से खरगोश कभी अपनी हाद से वो फूल निकाल कर किसे को देता था मैजिक शोख खतम होगा जब खतम होगा जब रिलеш करें कि भी साब यह तो तबाव बर्बारॉद हो गया मैजिक शो खतम होने वाला है मैजिक शो जगो दिन नहीं चलता है मैडम मैजिक शो नहीं चलता ये P.C. सरकार की सरदमụcी नहीं थे ना मैजिशियन है खतम हो जाएगा अब मैजिक सो चल रहा है देश मुतासिर है बजिशन आ गया है देखे बोल रहे हैं एक दिन मैजिक सो खतम होगा बहुत बहुत धन्यवाद आपका ओवेसी जी हमारे साथ आज तक पराने के लिए तक बाते करने के लिए तो ओवेसी जी ये कहते हुए कि यही उनका जो देखाया है इसी के साथ वो आगे बढ़ेंगे और राजनीती में एक दिन वो भी आएगा जब 6 से लेकर 294 तक का सफर वो पूरा करेंगे देश तोनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए आज तक